Hello guys, welcome back to my channel Shri SSN world. तो आप सबको पता है जुलाई सीटेट 2024 का notification out हो चुका है। इस पर मैं पहले भी बात कर चुकी हूँ, बट आप लोगों की क्या है कि जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक आप इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हो। कोई बात नहीं, अभी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है तो हम सब चीज़ों पर बात करने वाले हैं कि इन क्या हमारी stretegty होनी चाहिए, कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए, कौन से बैच ज्वाइन करनी चाहिए और या फिर सेल्फ स्टडी करनी चाहिए, कौन से सब्जेक्ट होते हैं, इन सब पर डिटेल में चर्चा करने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, अगर आपको ये यूजफुल लगता है तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मैं सबसे पहले बात करूँगी अपनी जो एप्लीकेशन फिलिंग की डेट है वो आपकी सा, सात मार्च से स्टार्ट हो जाएगी। तो आप सात मार्च से फॉर्म फिल कर पाएंगे और ये चलेगी आपकी दो अप्रैल तक, ठीक है। तो सात मार्च से स्टार्ट होगी, दो अप्रैल तक चलेगी। और एग्ज़ाम डेट जो कि इम्पोर्टेंट है वो है हमारी सात जुलाई, ठीक है। सेवन जुलाई की हमारी एग्ज़ाम डेट है। तो हमारे पास अभी टाइम है कितना है, अगर मार्च को नहीं इंक्लूड करते हो तो अप्रैल मई जून तीन महीने हैं, बट मार्च को हमें जोड़ना पड़ेगा क्योंकि अभी हमारी आज क्या है सेवन है, कल एट है, यानी कि टेन टेन तारीख के बाद भी जोड़ते हो तो भी हमारे पास जो ट्वेंटी डेज हैं उसमें भी अगर होली के दिन निकाल दोगे तब भी हमारे पास पंद्रह दिन है। तो ऑलमोस्ट आपके पास साढ़े तीन महीने हैं। और मैं ऐसी stretegty बताने वाली हूँ, यकीन मानिए फर्स्ट टाइम में ही आपका सीटेट क्वालिफाई होगा। अगर आप मेहनत से पढ़ते हैं तो आपका 120 प्लस ही स्कोर आएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम फीस की। तो अगर आप एक पेपर मतलब वन पेपर फिल करते हैं, पेपर फर्स्ट या पेपर टू, तो आपका एक हज़ार रुपये लगेगा। अगर दोनों फिल करते हो तो आपका बारह सौ रुपये लगेगा। आप अगर आप S C S T category से हैं तो आपको छः सौ रुपये पे करने होंगे। अब हम आप बात करेंगे अपने सब्जेक्ट्स की कि पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं। तो पेपर फर्स्ट में आपका हिंदी आएगा, इंग्लिश और संस्कृत, ये दोनों ऑप्शनल होते हैं, कोई इंग्लिश लेता है कोई संस्कृत लेता है, तो इनमें से एक ले सकते हैं आप, ठीक है। फिर आप बात करेंगे किसकी, सीडीपी आएगी, नेक्स्ट ईवीएस, मैथ और क्या ईवीएस मतलब एनवायरनमेंट, इसको एनवायरनमेंट भी बोलते हैं। तो हिंदी में क्या है आपका, हिंदी में आपका पंद्रह नंबर का कंटेंट आता है और पंद्रह की आपकी पेडागॉजी आएगी। तो टोटल कितने मार्क्स का आता है, तीस मार्क का, मार्क्स का। सेम ये, ये भी थर्टी मार्क्स का आता है, ये भी थर्टी का आता है, ये भी थर्टी का आता है, इसमें भी पंद्रह के पैटागोजी और पंद्रह का कंटेंट आता है, ये भी तीस नंबर का आता है। और सेम यहाँ भी टू पार्ट में होता है तो ये भी तीस नंबर का आता है। मतलब टू पार्ट में वहाँ अलग से नहीं दिया होगा, बट आपको पेपर ऐसे ही मिलता। अब ये दोनों पार्ट को एक साथ कैसे पढ़ना है, क्या स्ट्रेटजी होगी, इन सब पर मैं डिटेल में वीडियो बनाऊँगी अलग से। इसमें ये वीडियो में नहीं एक साथ बताऊँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो ये प्रिपरेशन कैसे करनी है, यकीन मानिए फर्स्ट टाइम में ही आपका सीटेट क्वालिफाई होगा बस, क्योंकि मैंने सीटेट क्वालिफाई किया है सिर्फ वन मंथ की पढ़ाई में। ठीक है, आपको मजाक लग रहा होगा बट मैंने वन मंथ ही पढ़ा, आपके पास सफिशिएंट टाइम है, इसलिए मुझे पूरा यकीन है आप वन ट्वेंटी प्लस ज़रूर लाएंगे। ठीक है, तो हिंदी आपकी थर्टी मार्क्स की आती है, इंग्लिश या हो या संस्कृत एक लेना है तो उसमें भी तीस मार्क्स का, ये सारे तीस तीस मार्क्स के आते हैं। इसमें पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का भी इशू रहता है, तो कौन सा पेपर फर्स्ट चुने कौन सा सेकंड चुने, तो इस पर भी हम बात करेंगे अभी। ठीक है, तो पेपर अब हम पेपर टू की बात कर लेते हैं। पेपर टू में क्या आता है, तो पेपर टू में आपकी हिंदी आती है, सेम इंग्लिश आती है और, और नहीं या इंग्लिश या संस्कृत में से एक ले सकते हो। ठीक है, और आपकी सीडीपी आएगी। देन आपका सब्जेक्ट होता है इसमें क्या, इसमें सोशल साइंस, जो आर्ट साइड के बच्चे होते हैं वो सोशल साइंस लिए रहते हैं और जो साइंस साइड में होते हैं वो मैथ और साइंस लेते हैं। ठीक, तो सेम इसका भी प्रोसेस है, ये भी थर्टी मार्क्स की आती है, ये भी थर्टी, ये भी थर्टी और ये हमारा सिक्सटी मार्क्स का आता है। ठीक है, यानी कि टोटल हमारा कितने नंबर्स का पेपर होता है, टोटल हमारा डेढ़ सौ नंबर्स का पेपर होता है। मैं आपको यहाँ मेंशन कर देती हूँ, टोटल, टोटल मार्क्स कितने होते हैं हमारे वन फिफ्टी। ठीक है, यहाँ भी वन फिफ्टी मार्क्स का होता है। ठीक है, तो आप काउंट कर लीजिए, थर्टी थर्टी थर्टी, ये डेढ़ सौ नंबर हो गया, ये थर्टी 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 नाइन्टी और ये सिक्सटी। ठीक है, तो हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो सिक्सटी मार्क्स का आता है। तो अपने सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कैसे करें जिससे कि हम इस एग्ज़ाम को अच्छे से क्वालिफाई कर कर पाएँ, और <clears throat> कौन सी बुक्स लें, कौन सा बैच लें, इस पर भी हम बात करेंगे। तो मैं यही कहूँगी कि आप लोग अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि क्या है कि चुनाव का दौर है और वैकेंसी की वो थोड़ा सुखपुकाहट टाइप की है, वैकेंसी आ सकती है, यूपी में वैकेंसी आ सकती है, यहाँ dsssb का तो चलो ये वाली वैकेंसी आ चुकी है, आगे भी आ सकती है। तो आप लोग ढील मत डालना पढ़ाई में, बहुत ही अच्छे से प्लानिंग के साथ पढ़ाई करना जिससे कि इस बार आपका सीटेट क्वालिफाई हो जाए। मैं पूरी मेहनत करूँगी, मैंने मतलब जो चीज़ें मैंने यूज की हैं वो भी बताऊँगी और जो गलतियाँ मैंने की हैं उन्हें आपको नहीं करने दूँगी, क्योंकि अगर आप गलती करते हो, क्योंकि एक नंबर से जो फेल हुआ होगा ना, जिसका नॉट क्वालिफाई हुआ होगा, उससे पूछो एक नंबर की कीमत क्या होती है, ठीक है? तो मैं हर वो चीज़ पे बात करने वाली हूँ अगले वीडियो में अपने कि कौन सी क्या चीज़ अपनाएँ, कैसे पढ़ें जिससे कि हमारा सीटेट क्वालिफाई हो जाए। देखो, सबसे पहली बात मैं ये बता दूँ, मैंने कोई भी बैच ज्वाइन नहीं किया था। ये एकदम सच्चाई है, लोग नहीं मानते हैं, कहते हैं कि आ पास हो गई हो इसलिए बोल रही हो, बट नहीं, मैंने कोई भी बैच सी टेट के लिए ज्वाइन नहीं किया था। तो कैसे पढ़ी थी, क्या किया था, इस सब पर मैं नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करूँगी, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थोड़ा वॉइस में प्रॉब्लम हो रहा होगा क्योंकि मेरी हेल्थ सही नहीं है, बट पहले मैं वीडियो नहीं बनाना चाहती थी पर मैं बना रही हूँ क्योंकि जैसे ही सी टेट का notification out हुआ है, आप तो जानते हैं कि भाई यूट्यूब में बहुत से अच्छे टीचर हैं, बहुत से अच्छे लोग हैं, पढ़ा रहे हैं, बट बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपना बैच, पता है आपको क्या कहना चाहती हूँ मैं। सो आई होप आप सब लोग समझ गए होंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe. Take care and bye bye.